स्वागते में तो आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल इलेक्ट्राणिक स्टडी पर आज के अपनी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके जो आगामे परिक्षा हैं CTET और UPTET उन से उनके लिए हिंदी के सिक्षास्तर के कुछ सवाल हैं जिनके बारे में आज हम यहां पर बात करेंगे वीडियो में लास्टर तक बने रहीएगा यह समझने के लिए यह जानने के लिए कि किस तरीके के सिक्षास्तर में आपके सवाल जो है वो पूछे जाते हैं आप लोगों को यहां पर मैं बता दूँ कि आज आपका यह पांच लगभग चार पांच दिन हो गया जो है मैं वीडियो को यहां पर पब्लिश नहीं कर पया तो ऐसे में अभी आपको मैं धेरे धेरे वीडियो आपको मिलने शुरू होंगे सीटेट और यूपिटेट की प्रपरेशन के लिए दोस्तों पहला सवाल पर इसमें लिखा हुआ काउंसा कतनिन में से सही नहीं है भाशा प्रतिकों का विवस्तित धाचा है भाशा जो है हमारे अनुभाव बाटने के काम आती है भाशा बिना संस्कृति संचारित नहीं हो सकेगी या संप्रेशन के लिए बोली हुई भाशा जो है वो आवश्यक है तो इसमें से आपको बता रहा है कि काउंसा सा स्टेटमेंट जो है वो रॉंग है आप लोग अपना आंसर भी बिल्कुल दे दिये होंगे मैं आपको बता दू जब आप रॉंग स्टेटमेंट के बारे में बात करते हो तो प्रतिकों का विवस्ति धना चाहिए तो बिल्कुल सही है आपका भाषा हमारे अनुभव बाटने के काम आती है ये भी आप कंसिडर कर सकते हो कि ये सही है संप्रेशन के लिए बोली हुई भाषा आवश्यक है ये भी जरूरी है यहाँ पर लिखा है कि भाषा बिना संस्कृत जो है वो संचारित नहीं हो सकती ये जरूरी नहीं है बिना भाषा के भी जो कल्चर की बात है उसका ट्रांस्फर्मेशन हो सकता है उसका संचारण हो सकता है प्रतीक है और भी बहुत सारी चीज़े है ठीक है माउन तरीके से और भी बहुत सारी वेज है रास्ते हैं जिनके माध्यम से कल्चर को ट्रांस्फ कितने से कौन सा कथन सही है अगर कोई गलती कर रहा है तो वह भाषा सीख रहा है या तुरंत रोखने की लायक है मतलब अगर गलती हो रही है उस बच्चे से तो गहा गया है दोस्तो इस क्वेशन के आंसर कुले करके जब आप बात करोगे तो गलती होना मतलब अभी नहीं सीख रहा है कोई बात नहीं ठीके लेकिन गलती से उसे ये सीख मिलती है कि अभी गलती हुई है नेक्स टाइम जो है हम कोशिश करेंगे कि गलती नहीं हो मतलब वहाँ पर सीखने वाली ही ब अगले सवाल के तरफ चलते हैं मानो और पशों की भाषा सीखने के एक शमता के अध्यन संबंध ही प्रियोग हुए अधिकतर किस पर हुए हैं सबसे ज़्यादा प्रियोग किस पर देखने को मिला है अपने CDP पढ़ा होगा वहां भी काफी सारे प्रियोग देखे होंगे और अलग-अलग मनवे ग्यानिकों ने किस किस तरीके से क्या कि चीज़े बताई हैं तो यहां पर यह सवाल आपके लिए हैं भी यहां पर दोस्तों जब अब थर्टी इस पर्टिकुलर क्वेशन को लेकरके जब आप बात करोगे ऐसे में जो अधिकतर प्रियोग देखने को मिलते हैं वो है चिंपाइंजी और वानर उपर ठीक है क्योंकि आपका तो वानर पूर्वस थे और रिकारडिंग लिए आप जो है रिसर्च करते जाते हो आंसर जो है वो आपका भी आएगा नेक्स्ट कॉश्चन है आपका बच्चे की सीखने की प्रकरिया में सरवाधिक महतोपूरड भूमिका किसकी होगी बच्चे द्वारा भासाई प्रियोग की नियम पकड़ना बच्चे का उच्चारड व्याकरण का ग्यान पाठ्य पुस्तकों की सामग्री क्या है बच्चे की सीखने की प्रकरिया में जो लर्निंग प्रोसेस है सबसे इंपॉर्टन क्या होगा इसमें भुमे का किस्वेशी होगी वो यहां पे पूछा गया है तो उच्चारण व्याकरण का घ्यान जरूरी नहीं है सीखने के प्रकर्या में की आपको ग्रामा आता हो तभी आप सीखें उचारण भी इतना जरूरी नहीं है, पाठे पुस्तकों की सामगरी भी जरूरी है पाठे पुस्तक वाली सामगरी वाली बात, लेकिन बच्चे द्वारा भासराई प्रियोग के नियम पकड़ना, कि भासरा का प्रियोग कैसे होगा, क्या कुछ चीजे होगी, कैसे हम बात करे जो भी तरीका होगा अगर वो उसने पकड़ ली तो यहां पर जो है जो सीखने की प्रकरिया है उसमें वो अगरसर रहेगा फिर यह आगे बढ़ेगा जो है आगे बढ़ते हैं इसमें बच्च में भाषवा सीखने की ख्षमता और समझ विक्सित हो इसके लिए क्या जरूरी ह जरूरी है कि जिस भाषाई शाली में वक्ता वा बच्चा सहज हो उसी का प्रियोग करना चाहिए जिस भाषाई सहली वक्ता सहज हो उसी का प्रियोग करना चाहिए देखें वक्ता सहज हो वक्ता और बच्चा सहज हो पहले में था दूसरी में वक्ता सहज हो बाकि उसी के कॉर्डिंग आपके ABCD options लिखे हुए है पूरा सवाल अब आपके स्क्रीन पर है आप देख पा रहे होंगे जो क्लास में जूड रहे हैं उनका बहुत-बहुत स्वागत है भी मन की चलिए कुछ ऐसे सवाल आपको मिलने वाले हैं जब आप अपनी परीक्षा को ले करके बात करते हो सीटेटार दिसमबर को हो प्रस्तावित है यूपिटेटार दिसमबर को लेकिन अभी नोटिफिकेशन भी नहीं आया है तो आप लोग अच्छी तरीक से फिलाल पढ़ा ही जारी रखिए दोस्ट जब आप बात करते हों यहाँ पर भाषा सीखने के एक्षमता और समझ विक्सित करने के लिए तो जो वक्ता है वो उसी भाषा का प्रियोग करेगा जो कि बच्चा भी समझ सके कुछ और इसमें आपको समझने की जरूरत नहीं है जी ए लगा दीजे तुरंत है ना उसी भाषा सायली का प्रियोग करेगा जो वक्ता और बच्चा जिसमें दोनों लोग सहज हो इसली अंडर्स्ट्रेंड अंडर्स्टूड हो और वो उसको समझ के जो है आत्मसात कर सकें सीख सकें आगे बढ़ते हैं हम इसमें नेक्स्ट क्वेशन है आपका पढ़ने में बाधा नहीं है द्यान दीजेगा पढ़ने में बाधा नहीं है सारे नियम पहले ही बता डालना उचारण पर ही जोर देते रहना सटिकता पर ही जोर देते ने लिखे हुई चीज का अर्थ निकालना द्यान दिजीगा पढ़ने में बाधा देखिए जब आप बताओगे ये सारे नियम पहले ही बता डालना आपको पता है नहीं कैसी क्या काम होना है क्या नहीं होना है किसी ने कोई टीचर आए आपको सारे नियम कानून पहले ही बता दिया है ऐसे में दिक्कत हो सकती है ठीक है उचारण पर ही जोर देते रहना कोई pronunciation पर ही जोर देता है तो उसमें विवाधा आएगी अगर बच्च प्रणनेशियेट नहीं कर पा रहा है तो दिक्कत होगी सटिकता इसमें भी दिक्कत होगी लेकिन लिखी हुई चीज का अर्थ निकालना अगर लिखी हुई चीज के अर्थ निकालने को लेकर के बात कर रहे हूँ तो ऐसे में जो आपका होगा पढ़ने में जो बाधा होगी वो बहुत कमाएगी ऐसे में या फिन नहीं आएगी तो आज़ी आएगा आगे चलते हैं भाषाई ग्यान का मुल्यांकन होता है मातर लिखित परिक्षा के माध्यम से मौखिक परिक्षा के माध्यम से लिखित मौखिक दोनों से या उप्रोक्त में से किसी माध्यम से नहीं भाषाई यान का मुल्यांकन आप लिखित तोर पर भी कर सकते हो और दूसरी तरीके से आप मौखिक तोर भी कर सकते हो भाई कोई ओरल टेस्ट ले रहा है आपका कोई रिटन टेस्ट ले रहा है दोनों ही आधार परभाशाईग्यान का पता चल जाएगा इसे में तो जो आपका अंसर है यहां से वो सी आएगा दोस्तों आप लोगों के लिए पीडिया फाइल्स जो मैंने प्रपेर की है Electronic Study जो Android Application है मैंने पूरा CDP का जो है 100 रुपए रखा है ऐसे में मैं अभी आपको बताए दे रहा हूँ ठीक है आप वहां से जाकर के जो है चैप्टर वाइज सवाल रखे हैं 500 प्लस MCQs बुलेट वन लाइनर सब कुछ आपको इसी 100 रुपए में मिलेगा तो आप एक बार जाकर के वहां पर रिच आउट कर सकते हैं वीडियो के डेस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी और अगर आप इंट्रेस्टेड है तो मुझे 8081 8081 743734 पर भी आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं ठीक है वाट्सेप कर दीजिएगा अगर फोन नहीं उठता है तो 8081 84 34 पर यहाँ पर अगर मैं आगे बात करो इसमें भाशाई ग्यान की बात हो गई आगे इसमें आपका आंसर तो यहाँ पर सी आएगा नेक्स्ट जो आपका सवाल है यहाँ पर लिखा हुआ है कि भाशिक सापेक्षता के संबंद में प्रचलित व्याख्या की दृष्टी से सही है क्या है भाशिक सापेक्षता की बात हो रही है यहाँ ठीक है ध्यान दिजेगा जब आप इस सवाल के बारे में बात करते हो भाशिक सापेक्षता को ले करके ठीक है यहाँ पर आपके जो options हैं भाशा का विचारों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है भाशा विचारों को प्रभावित नहीं करती है भाशा कुछ हद तक विचारों को प्रभावित करती है यह उपरोक्तमेट से तीनों सही है तो जब आप इस चीश को लिए करके बात करते हो आपका भाषा का विचारों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है एकदम करेक्ट स्टेट्मेंट है आपका ठीक है आंसर जो है यहां से वह आपका आएगा ए ठीक है इस चीज का ख्याल लगएगा चलिए हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ अगले सवाल आपका लिखा हुआ है इसमें निम्asा कित मेंसे कौनसा सिद्धात भाषा के उदभाव और विकाससे संबनदिती सिद्धांत के बारे में यहां पर सवाल पूछा गया है कि क्या विंप का यह जो डिक डांव सिध्धान करके है अपका यह भास में Commonwealth असमें लिकत भाशा में अक्षर ध्वनियों के द्रिश्य प्रतीक होते हैं सामनितहाकरतियों वो ध्वनियों का संबंध सुस्थिर और सारवभावम होता है अब आपको ये बताना है कि ये जो स्टेटमेंट है वो क्या है सही है गलत है क्या है लिखित भाषा में अक्षर ध्वनियों के द्रिश्य प्रतीक होते हैं अक्षर ध्वनियों के भाई अक्षर की बात कर दी है लिखित भाषा की बात की है obviously वो आपका द्रिश्य प्रतीक होगा मतलब आपको आप देखोगे ना लिखित है तो obviously आप देखोगे दूसरी लेन करा है सामान्यताह आकरतियों और dhwniयों का संबंद सो इस तराय सार्व भाम होता है जो आकरति है और धौनी जो है आपने पढ़ा होगा न कि जैसे लिखी जाती है वायसे ही आपकी दिवनागरी बोली जाती है आपने बोला आ आ लिखा है आ बोल भी रहे हो और सार्ब भॉम है यूनिवर्सल है ये चीज पूर्ट यहाँ सत्य आएगा इस्टेट्मेंट आपका ठीक है मने आपको बता दिया कैसे आएगा आगे बढ़ते हैं इंसान और जानवर की भाषा में फर्क है ध्वनी का फर्क एप सांकेतिक ध्वनी चिन की माध्धिम से निर्धारित करते हैं जिबकि जानवर की भाषा को नहीं करते हैं और उप्रोप्त में से तीनों सही है इंसान जानवर को लेकर कि आपका तु बांसरा क्या होगा है बडा वाला लगा दिया होगा आपने इसमेन बिल्कुल नहीं है यहां नहीं हैँ व्यक्तिकत आकलन पार यहां पर बात की जा रही है व्यक्तिकत करो वो भी ठीक है सामूह में करोगे तो भी ठीक है स्वा अकलन खुद से अकलन करेगा वो भी ठीक है लेकिन पेपर पेंसिल अकलन ये इसमें आपका रिलेट नहीं करेगा ठीक है आप भाशा को लेकर के बात कर रहे हो language को लेकर के paper pencil ऐसे इसमें जो है जरूरी नहीं है जो आपका answer आएगा वो डी आएगा आगे बढ़ते हैं हम इसमें पढ़ना क्या है पढ़कर अर्थ समझना लेकित समगरी का उचारण स्कूल में पुस्तकों की पढ़ाई शब्दों को सही सही पहचानना ध्यान दीजेगा दोस्तों जब आप इस सवाल के बारे में आप बात करते हो पढ़ना वाचन वाचन के बारे में आप जब भी बात करते हो तो उसका मतलब ही होता है केवल पढ़ने से नहीं आप पढ़कर की चीज़ों को समझ भी रहे होते हो आंसर आपका होगा पढ़कर अर्थ समझना आंसर आपका क्या आएगा यहां से आगे देखते हैं का और सवाल एक से अधिक भाष्राओं का प्रियोग कक्षाई जटेलता को बढ़ाता है सिक्षकों की गहन समस्या है संग्यानात्मक्विकास में सहयक है या किसी भी एक भाष् संग्यानात्मक्विकास में सहयक है जरूरी नहीं आप एक भाष्रा से भी संग्यानात्मक्विकास हो सकता है एक भाष्र नहीं समझ में आती लंग्वेश कुछ बच्चे हैं जिनको आती होगी आसानी से तो ऐसे में जो आंसर आएगा अपका वह यह आएगा दोस्तों अभी जो यहां पर आप लोग अगर चौथे समेस्टर से हो या तिरतिय समेस्टर से हो तो उनकी भी PDF अवेलेबल हैं अभी मैंने आप वन टाइम जो है परचेस करके सारे PDF को पढ़ सकते हो तो एक बार आप इसे भी देख सकते हो रिक्वेस्ट आप से विसी कि जो अप्लिकेशन है उसे अनिस्टॉल ऐसे न करिएगा दूसरी चीज अप्लिकेशन को अपडेट जरूर रखे अदर्वाइस पीडिया से जा करके एक और सवाल देखते हैं इसमें दृष्टिपादित बच्चों को भाषा सिखाते समय उन्हें कक्षा में अलग बैठाना चाहिए ताकि उन पर विशेज ध्यान दिया जा सके दृष्टिपादित बच्चों को ले करके बात हो रही है यहां पर यह तो बही बिल आएगा दे लिखा हुए अधिक से अधिक मौखिक भाषा का प्रियोग करना चाहिए यह सबसे करेक्ट होगा अगर आप ज्यादा से ज्यादा और लैंग्विज के यूज कर रहे हो ऐसे में आपको पूरा दिख रहा होगा सवाल और यहां पर जो आप्शन है तो बच्चो कि 7 बचे आपका लेक्शर आएगा ऐसे ही ठीक है आप लोगों को मैं बता दूँ स्क्रीन पर आ रहे हैं वीडियोज को भी आप जरूर देखें जो तीन वीडियोज है जो नए है चैनल को सबस्क्राइब आप जरूर कर लें ऐसे ही यहां से अप्डेटेड रहने के लिए जो सक्षम है जो चाह रहे है ऐसे में वो पीडिया फाइल पर जैस कर सकते हैं अधरवाइस पूरा कोर्स आपका मैं कंप्लीट कराऊंगा यह उप्डेट सीटेट को ले करके हम जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में थैंक्स फुर वाचिंग